36 सौस्ट मंद्री टीया सिंग देव तीन दिवसी प्रबास पर बस्तर दोरे पर पहुँचे हैं जहां जग्दिलपुर के दंतेश्वरी एरपोर्ट पर कॉंग्रेस के कारेकरताओं ने नारे बाजी कर भवे मंद्री का स्वागत किया जिसके बाद मंद्री बस्तर संभाग के सबसे बड़े मैडिकल कॉलेज में नयभवन का भूम में पूजन किया साथी मंद्री अस्पताल का निरिक्षण करने भी पहुँचे और अस्पताल के चिके सकों सहेच संभाग भर के मैडिकल स्टाफ से समिक्षर बैठक भी लिए आपको बता दे कि मीडिया से बातशीत करते हुए टियास सिंग देप ने सुपमाजरे के रेगण गटा में दो से तीन वर्षों में लगतार हो रही वही 61 आदिवासियों की मौत पर कहा कि इस काओं में किस कारेंट से मौत हो रही है और ब्रामिनों का उच्चित इलाज कराना सरकार की सिम्मेदारी है इसके लावा मंतरी ने देवाड़ा में गवे दो आदिवासियों की मौत पर उनकी परिवार को घंडरस बांदने और उनकी आत्मा को शांते बनने की भी बात कही साथ ही अन्य बीमार से पीडिक मरीजों को बैतर उपचार देने की बात कही वही मंत्री ने कहा कि अपने दौरे को लेकर दौरान बे बस्तर के वेपारियों के सांथ भी चडशा करेंगे और उनकी GST सब्धन्री समस्या पर विचार प्रिमर्श करेंगे इसके सांथ ही मंत्री करबस्तर फ्रेस खलब में पजश्कार पारता को खी समभी करेंगे उसके जो भी कारण है अलग- Around K Chinat क्या करना है उसकी जाच के अधहार पर उसको उप्षार सही मिल सके ये सब्सकार का जबाब है प्रिटने के करने।